नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi K20 Pro
पर कॉल माइक प्रॉब्लम फिक्स कैसे कर सकते हैं। यदि दोस्तों आपको भी, ठीक है, आपके डिवाइस पर कॉल माइक प्रॉब्लम यहाँ पर फेस करना पड़ रहा है, ठीक है, आप जो है भी दोस्तों कॉलिंग पर है और आपका माइक प्रॉब्लम कर रहा है, अच्छे से आवाज़ जो है सुनाई नहीं दे रहा है या फिर किस तरह का प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, ठीक है, तो प्रॉब्लम्स किस वजह से हो सकते हैं और कैसे करके आप इसको फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिलेटेड में सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें, जो कुछ भी रीजंस हो सकते हैं उसको जानिए और दोस्तों जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यहाँ पर करना क्या होगा, अगर आपका कॉल माइक प्रॉब्लम कर रहा है, ठीक है, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप जो है चेक कीजिए आपका नेटवर्क कनेक्शन, क्योंकि दोस्तों कई बार नेटवर्क कनेक्शन के वजह से माइक इशू हो जाते हैं, ठीक है, वॉइस क्रैक हो जाते हैं या फिर एक दूसरे का आवाज़ सुनाई नहीं पाते। तो नेटवर्क सबसे मेन है। तो दोस्तों यदि आपके घर पे, ठीक है, दो फ़ोन है तो आप अपने फ़ोन से किसी दूसरे के फ़ोन पे चेक करके देखिए, ठीक है, तो अच्छे से आपका जो माइक है वो काम कर रहा है, यानी कि नेटवर्क का इशू है, जो भी एरिया में आप कॉल कर रहे हैं उस एरिया का नेटवर्क ख़राब हो सकते हैं, तो उसके वजह से ये प्रॉब्लम कर रहा है। लेकिन घर के, घर में कॉल करने के बाद भी, ठीक है, घर के फ़ोन पे ही कॉल करने के बाद भी सेम प्रॉब्लम है, माइक का इशू है, तो हो सकता है यहाँ पर सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम हो या फिर हार्डवेयर का, ठीक है, दोनों में से कोई भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सॉल्यूशन देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना क्या है, आपको डिवाइस एक बार रिस्टार्ट करके चेक करना होगा, ठीक है। कभी-कभी रिस्टार्ट से फिक्स हो जाता है, कभी-कभी नहीं होते, तो क्यों ना एक बार रिस्टार्ट करके देखें। बेसिक सॉल्यूशन से हम शुरू करते हैं, तो बेसिक तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। रिस्टार्ट करने के बाद भी सेम है, तो दोस्तों जाइए सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे जो है आना है ऐप्स पर, उसके बाद जाइए मैनेज ऐप पर। तो मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजमेंट आपको मिल जाएगा। उसके बाद जाइए फ़ोन सर्विस पर और फोर्स स्टॉप करके इसको ओके कीजिए, ठीक है। कई बार फ़ोन सेटिंग्स में प्रॉब्लम होने की वजह से इस तरह का इशू हो जाते हैं। क्लियर डेटा पर क्लिक करें, क्लियर ऑल डेटा करके ओके कीजिए। उसके बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद यहाँ ऊपर में आपको कनेक्शन एंड शेयरिंग मिलेगा, उसमें जाइए, नीचे पर जाके रीसेट वाईफाई जो मोबाइल नेटवर्क आपको दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है। रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके फ़ोन पासवर्ड भर देना है और ओके करते हुए रीसेट कर देना है, ठीक है। तो ये करने के बाद दोस्तों आप जो है डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों चेक कीजिए आपका माइक प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा, ठीक है। इसके बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, यदि अभी भी सेम प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों जाइए अपने फ़ोन के सेटिंग पर, एडिशनल सेटिंग को ओपन करें।
और call speaker I mean clear speaker का जो ऑप्शन है उसमें क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो बटन दिखाई दे रहा है क्लियर स्पीकर का, उसको एक बार ऑन कर दीजिए और अपना जो वॉल्यूम है उसको इंक्रीज़ कीजिए, ठीक है। इंक्रीज़ यानी आपको जो है वॉल्यूम बढ़ाना है फ़ोन का, और इस बटन को ऑन कर दीजिए। इससे क्या होगा, स्पीकर में यदि कोई भी प्रॉब्लम्स वगैरह रहते हैं, ठीक है, कोई भी डस्ट वगैरह के कचरा वगैरह से कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट होता है तो दोस्तों उसको फिक्स कर देते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ से एक लाउड वॉइस निकलेगा तीस सेकेंड के लिए, तो उससे काम बन जाएगा, ठीक है। दो तीन बार आप कर सकते हैं दिन में, तो इससे क्या होगा, आपका स्पीकर जो है वो क्लियर रहेगा यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये सॉल्यूशन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों चेक करें प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो ठीक है, यदि दोबारा से प्रॉब्लम आ रहा है तो सॉफ्टवेयर को अपडेट करना होगा आपको। उसके लिए सेटिंग और अबाउट फ़ोन पर जाके अपडेट पर क्लिक करना है, सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देना है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों चेक करें, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। By any chance software update करने के बाद सॉल्व नहीं होते प्रॉब्लम, तो आपको यहाँ पर हार्डवेयर का इशू है, आपको टेक्नीशियन के पास जाना होगा, फ़ोन के माइक को चेंज करना होगा और, और उसके बाद ही दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगा, ठीक है। तो आपको पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप करना है ताकि आपका जो माइक का इशू है वो फिक्स हो सके। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद होगा और इसके रिलेटेड पे आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू है दोबारा से तो आप हमें comment सेक्शन पर भी बता सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.